दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय सी ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 31 जनवरी सन 2024। दोस्तों Ajayastromoneyguru देश का पहला चैनल है जो 42 commodities, 5 market, stock market, coal market, steel market, तिलहन, दलहन, मसाला और कपास के ऊपर लगातार अपडेट और विश्लेषण देता है। दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, यदि चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे चने का कितना उत्पादन होने की उम्मीद। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों खबर निकल के आ रही है कि चने, देसी चने की बिजाई क्षेत्र में कमी आने और कुछ इलाकों में मौसम की हालत अनुकूल यानी नहीं रहने यानी प्रतिकूल रहने से रबी के सीजन साल 2023-24 में चने का डोमेस्टिक प्रोडक्शन घटकर लगभग 100 लाख टन होने का अनुमान लगाया जा रहा है। गौरतलब है कि साल 2022-23 में सीजन में उत्पादन 105 लाख टन और साल 2021-22 के सीजन में 110 लाख टन का उत्पादन हुआ था और साल 2020-21 के में एक दश, एक सौ पाँच लाख टन चने का उत्पादन, अ, बताया जा रहा है। लेकिन इस साल चने का उत्पादन में कमी आकर 5 लाख टन कमी आकर 100 लाख टन पर रहने का अनुमान लगाया जा रहा है। चने का, अ, की कुल ब-, अ, का यदि गणना करें तो उसमें कुछ दिलचस्प, अ, पॉइंट सामने आ रहे हैं। साल 2023-24 का मार्केटिंग सीजन आरंभ होने के समय देश में लगभग 20.65 लाख टन चने का, अ, कैरी फॉरवर्ड यानी पिछला बकाया स्टॉक रहने की संभावना है, जबकि सीजन के दौरान 100 लाख टन के घरेलू उत्पादन तथा 1.50 लाख टन के संभावित, अ, आयात के साथ इस महत्वपूर्ण, अ, दाल यानी दलहन की कुल अप-, अ, उपलब्धता 122.15 लाख टन पर पहुंचने की उम्मीद जताई जा रही है। उम्मीद है इसमें से 105 लाख टन उपयोग घरेलू उपयोग और 50,000 टन देश से चने का निर्यात पड़ोसी देशों को होता है। और उसके बाद 2023-24 के मार्केटिंग सीजन के अंत में साढ़े सोलह लाख दस, सोलह दशमलव छह पाँच लाख टन चने का क्लोजिंग स्टॉक मौजूद रह सकता है। जहां तक साल 2022-23 के रबी मार्केटिंग, अ, ईयर की बात करें तो आरंभ में 21.75 लाख टन चने का पिछला बकाया स्टॉक मौजूद था, जबकि सीजन के दौरान 105 लाख टन का उत्पादन तथा 60,000 टन आयात के साथ कुल अवेलेबिलिटी 127.35 लाख टन पर पहुंची थी। इसमें से 105 लाख टन घरेलू उपयोग और 1.70 लाख टन, अ, निर्यात का अनुमान है, जबकि सीजन के अंत में 20.65 लाख टन चने का, अ, अ, अधिशेष स्टॉक बच जाएगा। चने का अधिकांश स्टॉक केंद्र सरकार की, अ, नाफेड के पास मौजूद अक्सर रहता है। तो लगभग 5 लाख टन चने का कम उत्पादन होने का अनुमान लगाया जा रहा है पिछले सालों के मुकाबले। दोस्तों चना एक महत्वपूर्ण दलहन में से शामिल है जिसका उपयोग पूरे भारतवर्ष में पर्याप्त मात्रा में होता है।
आपको याद होगा चने के अंदर जब चने के भाव तियालीस चौवालीस सौ रुपये के चल रहे थे, उस वक्त हमने सबसे पहले आपको चने में तेजी का अग्रिम अनुमान दिया था, जो कि अक्षर सत्य साबित हुआ था और चने के दाम पैंसठ सौ से ऊपर देखे गए। पैंसठ छियासठ सौ रुपए के ऊपर जब चने के भाव चल रहे थे, उस पर उस वक्त हमने चने के अंदर गिरावट का अग्रिम अनुमान दिया था, जो कि अक्षर सत्य साबित हुआ था। नाफेड ने भी लगातार चने की नीलामियां और स्टॉक बाजारों में उतारा था, जिससे चने के भावों में करेक्शन आया था। दोस्तों, अब फरवरी और मार्च चने के लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। एक तरफ फसल का आना, दूसरी ओर सरकारी नियंत्रण, तो तीसरा सरकार 2024 का चुनावी इलेक्शन, ये सब महत्वपूर्ण बिंदु है जो कि चने के भावों को प्रभावित कर सकेंगे। सरकार किसी भी कीमत पर मूल्यों को नियंत्रण रखना, खाद्य महंगाई को काबू रखना, जनसाधारण को उचित दामों के ऊपर दालें खाद्यान्न उपलब्ध कराना जैसी उनकी प्राथमिकता हो सकती है। दोस्तों, फर्टिलाइजर सब्सिडी के साथ साथ डायरेक्ट कंज्यूमर्स तक, उपभोक्ताओं तक सस्ते दामों पर माल उपलब्ध कराना ये सरकार की प्राथमिकता होने की संभावना है। इंटरिम बजट एक फरवरी को आ, सरकार प्रस्तुत करेगी और उसके अंदर कुछ महत्वपूर्ण घोषणाएं हो सकती हैं। दोस्तों, दलहन, तिलहन, मसाला, कपास, अनाज, इन सभी पर देश का पहला चैनल है जो आपको अग्रिम विश्लेषण प्रदान करता है। दोस्तों, आप हमारे दलहन की विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, तेजी आने के बाद तेजी और मंदी आने के बाद मंदी से आपको फायदा कभी नहीं होगा। दोस्तों, कमेंट्री के साथ साथ विश्लेषण आवश्यक होता है और हमने आपको समय समय पर इसका हम लाइव एग्जाम्पल भी देते हैं। याद कीजिए, सोयाबीन के अंदर अक्टूबर महीने में हमने आपको अग्रिम विश्लेषण देते हुए कहा था कि तेजी आएगी। तिलहन के अंदर चाहे सरसों हो, सोयाबीन हो, सूरजमुखी हो और पाम हो, अक्टूबर नवंबर महीना शानदार तेजी का रहा। फिर ऊपरी स्तरों पर आपको मुनाफा वसूली के संकेत दिए थे और उसके बाद तिलहन के दाम बेताशा गिरे थे। याद कीजिए, अनाज के अंदर यानी गेहूं और मक्का बाजरे के अंदर जो हमारे अग्रिम विश्लेषण थे वो अक्षर सत्य साबित हुए थे। दोस्तों, ये भी जरूरी है कि हर बार आपको अलग-अलग सूचनाएं विश्लेषण हम देने का प्रयास करते हैं, लेकिन हर बार निःशुल्क देना संभव नहीं होता है। अतः विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए संपर्क कर सकते हैं। All the very best, good luck, happy trading.